नमस्कार प्रिय मित्रों, जीवन एक पाठशाला में आप सबका हार्दिक अभिनंदन, स्वागत। मैं हूं कर्नल गिरीश चंद्र खंकरियाल, आपका परम हितैषी और परम शुभचिंतक। गांव के पंचायत घर में बहुत सारे नौजवान बैठे हुए हैं। बहुत तसल्ली से उनको प्रधान जी के पति यानी प्रधानपति माल्थस का जनसंख्या संबंधी सिद्धांत पिला रहे हैं कि माल्थस जी ने जनसंख्या से के बारे में का का कहा था, उसके दुष्परिणाम का का होंगे, इन बातों पर चर्चा चल रही थी। इतने में प्रधान जी की बड़ी बेटियां दौड़ दौड़ के आई और कहने लगी, बोले, हे पापा, इस बार भी बहिनिया ही हुई है वो। प्रधानपति बिटिया की तरफ देखने लग गए, क्या बोली हैं, बिटिया ही हुई है। और झल्ला करके सबको जो बैठे हुए ना, ये चलिए रोज यहाँ आ जाते हैं हमारे यहाँ पे, कोई काम वाम नहीं है का, जाइए, बाकी जो सिद्धांत हैं वो हम बाद में पढ़ाएंगे। इतने में प्रधान ससुर जी, प्रधान जी के ससुर जी सस्ते गल्ले की दुकान से कान लगा के सुन रहे थे और दौड़ करके आए, बोले, हे बचवा, काहे परेशान होते हो? अरे आदमी हो तो बच्चे बच्चे तो होंगे ही, हैं? अरे ये ससुर जो तुम जनसंख्या संबंधी सिद्धांत पढ़ा रहे हो ना, ये पचास साल पहले हम भी पढ़े हैं, रट रट के पढ़े हैं, तो हमको कोई रोका है? हाँ? अरे बिटिया हो गई, बहुत परेशान हो गए हो, क्या हो गया अरे तुमको? तो प्रधानपति बोलते हैं, हे बाबू, अब ये सातवां भी बिटिया हुई है, अब क्या करेंगे हम, हमारा तो राजनीति जीवन खतरे में हो गया है ना। अब तो कहते हैं कि नया सिद्धांत, नया कानून वह आ रहा है, अब जिसके दो बच्चे होंगे वही पर्चा भर पाएंगे, हमारा तो राजनीतिक जीवन खतरे में है वो। बाबा अरे हम नेता बनाते हैं, नेताओं की खान हमारे पास है, परेशान होने की कोई न जरूरत नहीं है। हाँ बोले कैसे बाबा कैसे? अरे राशन कार्ड तो हम ही बनाते हैं ना, हमारे ही पास रहते हैं। राशन कार्ड बनाने वाले कोई बाहर से आते हैं का? उनको तुम्हारा तो नया कार्ड पहले ही बना चुके हैं हम, ओरिजिनल, उसमें दो ही हैं बच्चे तुम्हारे, उसमें दो ही हैं, प्रधान जी और तुम, चार ही यूनिट हैं तुम्हारी। बाकी यूनिट है पापा, बाकी यूनिट कहाँ डाल दिए हैं? अरे बाकी यूनिट है जो बेबड़े यहाँ पर तुम रोज जिनको भाषण देते रहते हो, सिखाते रहते हो जनसंख्या संबंधी सिद्धांत, इनके कार्डों में एक एक यूनिट डलवा चुके हैं हम पहले ही।